हेलो मेरे प्यारे साथियों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस कंप्यूटर की क्लास में। आज हम आपको सिखाने वाले हैं कीबोर्ड के 10 shortcut keys. जैसे कि आपने एक बटन देखा होगा जिसका नाम विंडो बटन, उस विंडो बटन के मैं आपको बताऊंगा 10 shortcut keys जिसके माध्यम से आप कंप्यूटर में बहुत ही फास्ट वर्क कर सकते हैं। अगर आपको कंप्यूटर में एक्सपर्ट बनना है और आप किसी भी वर्क को बहुत जल्दी करना चाहते हैं, जैसे कि देखिए आजकल देखिए लोग वही रास्ता ज़्यादा जाना पसंद करते हैं जो मंजिल के ज़्यादा करीब होता है। तो इसीलिए मेरा दोस्त आप लोग भी माउस का यूज बहुत ही कम करिए, जितना हो सके उतना कम करिए और shortcut keys में ज़्यादा फोकस करिए। तो आज मैं आप लोगों को 10 ऐसी shortcut keys बताने जा रहा हूं जो बहुत ही पावरफुल है और बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जिसका यूज करके आप कंप्यूटर में बहुत ही फास्ट वर्क कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों, जो बटन मैंने आपको बताया उसका नाम विंडो बटन है, उसी से रिलेटेड जो विंडो बटन है उसी से रिलेटेड मैं आपको 10 shortcut keys बताऊंगा। मैं आपको दिखा देता हूं कि जो, जो विंडो बटन है वो कीबोर्ड पर कहाँ पर होती है। तो मेरे पास एक कीबोर्ड है, जैसे कि आप स्क्रीन में देख पा रहे होंगे कि आपके सामने कीबोर्ड है। अब इसमें कीबोर्ड में देखिए बॉटम में यहाँ पर जो बटन है प्लस एक यहाँ पर जो बटन है, ये दोनों बटन विंडो बटन है, ये दोनों हेल्पिंग कीज है। इनके सहायता से अगर हम किसी अदर बटन को प्रेस करेंगे तो हमारे कंप्यूटर को कमांड मिलेगा। तो आज इन्हीं बटनों के द्वारा हम आपको ऐसे 10 shortcut keys बताने जा रहे हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट है और आप अपने कंप्यूटर में फास्ट वर्क कर सकते हो। जैसे कि आपको प्रेस कैसे करना है मैं आपको बता देता हूँ। देखिए जो दोनों बटन हैं इन दोनों को वर्क सेम है। कभी-कभी होता है कि आपके कीबोर्ड में एक ही बटन होती है, किसी में दो बटन होती है, तो आपको घबराना नहीं है, दोनों का वर्क समान है। जैसे कि अगर मैं आपको बोल रहा हूँ तो आप विंडो के साथ, मैंने जैसे मैंने आपसे कहा कि विंडो के साथ आई प्रेस करिए, तो सबसे पहले आपको विंडो प्रेस कर लेना है, फिर आपको आई प्रेस करना है। ये दोनों को एक साथ नहीं प्रेस करना है। अगर आप दोनों को एक साथ प्रेस करेंगे तो आपका कंप्यूटर कमांड नहीं मिल पाएगा। तो अगर मैं आपको बोल रहा हूँ कि विंडो के साथ आई प्रेस करिए, तो सबसे पहले विंडो को प्रेस करिए, फिर आपको आई प्रेस करना है, तभी आप कहा जाए तो shortcut keys का यूज कर पाएंगे मेरे दोस्त। तो आप समझ गए होंगे। तो चलिए हम सीखते हैं 10 shortcut keys विंडो बटन की। तो चलिए मेरे पास जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ उसकी डिफिनेशन भी है, तो मैं दिखाऊंगा भी डिफिनेशन प्लस आपको वर्किंग वर्क भी बताऊंगा। जैसे कि आप स्क्रीन में देख रहे होंगे कि यहाँ पर मेरे पास बहुत सारी shortcut keys है जो आज हमको वन बाय वन आपको प्रैक्टिकली करके दिखाएंगे। तो यहाँ पर देखिए जो पहली, पहली जो बटन है, जो window only single button start show start menu, start menu दर्शाने के लिए, मतलब कि देखिए जो विंडो बटन है, अगर आप इस बटन को इसी सिंगल ओनली अगर इसी बटन को आप प्रेस करोगे तो आपका स्टार्ट मेनू ओपन हो जाएगा। चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए जैसे मान लीजिए मैंने इस विंडो बटन को प्रेस किया तो आप देख रहे होंगे कि आपके सामने स्टार्ट मेनू ओपन हो चुका है। तो इस तरह आप स्टार्ट मेनू ओपन हो ओपन कर सकते हैं बिना माउस के। तो दोस्तों आप माउस का बहुत ही कम यूज करिए। तो इस तरह मतलब इस विंडो बटन को प्रेस करने के बाद आप क्या करिएगा, आपके जो कीबोर्ड में चार एरो होती हैं उन एरो के द्वारा आप किसी भी सॉफ्टवेयर में जा सकते हैं। जाने के बाद आप इंटर प्रेस कर दीजिए, तो जो भी आपने इसमें क्लिक किया है ओपन हो जाएगा। तो देखिए जैसे मैंने किसी भी सॉफ्टवेयर को ओपन किया लेकिन मैंने माउस का यूज नहीं किया, तो इसी तरह आप भी कर सकते हैं बिना माउस के सहायता से किसी भी सॉफ्टवेयर को ओपन करना। चलिए हम सेकंड सीखते हैं। अब देखिए यहाँ पर जो दूसरी shortcut कीज है विंडो प्लस डी। अगर आप विंडो के साथ डी प्रेस करोगे तो शो डेस्कटॉप, मतलब डेस्कटॉप दर्शाने के लिए, मतलब कि अगर कोई भी आप सॉफ्टवेयर चला रहे हो, जैसे कोई सॉफ्टवेयर चला रहे हो तो हमको यहाँ से क्लोज मिनिमाइज करना पड़ता है, तो आप क्लोज मिनिमाइज मत करिए, विंडो के साथ डी प्रेस कर दीजिए ताकि आपको जो डेस्कटॉप है ये मतलब मिनिमाइज हो जाएगा। चलिए मैं करके दिखा देता हूँ। जैसे कि देखिए मैंने एक विंडो ओपन किया है, इस विंडो को हमको बंद करना है, तब हमने क्या किया, विंडो के दबा के मैंने डी कर दिया। अब देखिए मेरा बंद हो गया और फिर से विंडो डी प्रेस कर, प्रेस कर देंगे तो जो आपने ओपन किया था वही ओपन हो जाएगा। चलिए मैंने विंडो के साथ डी प्रेस किया, ये देखिए जो मैंने ओपन किया था वही ओपन हो गया। तो इस तरह आप इस विंडो प्लस डी का यूज कर सकते हैं। सो डेस्कटॉप वो आपने जो ओपन किया था उसको दिखाने के लिए आप इस विंडो प्लस डी का यूज कर सकते हैं। तो मेरा दोस्त यूज आप ज़रूर करिएगा, क्योंकि देखिए आजकल हर क्षेत्र में कंप्यूटर बहुत ही ज़रूरी हो गया है। इसमें आप जितना फास्ट वर्क करोगे उतना ही आपके लिए सही रहेगा। अब चलिए हम तीसरा देखते हैं। अब देखिए जो तीसरी बटन है window plus M, minimise all active window, मतलब कि अगर आपने अपने की अपने कंप्यूटर में मल्टीपल वर्क कर रहे हैं, जैसे कि अगर आपने एम एस वर्ड को ओपन किया है, एम एस एक्सेल को ओपन किया है और सभी को एक साथ मिनिमाइज करना है, तब आप विंडो प्लस एम का यूज कर सकते हैं। कैसे मैं आपको दिखा देता हूँ। जैसे कि मान लीजिए मैंने, चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ, रुकिए जस्ट मिनट रुकिएगा। जैसे कि मान चलिए मैंने इसको क्या, मैंने इसको भी ओपन कर लिया, किसको मैंने किसको ओपन कर लिया, इसको एम एस एक्सेल को ओपन किया और मैंने एम एस वर्ड को ओपन किया। इसको भी मैं क्या करता हूँ, जस्ट मिनट रुकिएगा, मैंने इसको भी मिनिमाइज़ कर देता हूँ और प्लस मैं टाइपिंग मास्टर को भी ओपन कर लेता हूँ, इसको भी मिनिमाइज़ कर लेता हूँ। मैंने तीन सॉफ्टवेयर को ओपन किया और इन तीनों को मैं सबको ओपन कर लेता हूँ। चलिए मैंने यहाँ पर देखिए मैंने चार, मैंने चार सॉफ्टवेयर को ओपन कर लीजिए, कर लिया है और चारों सॉफ्टवेयर में काम कर रहा हूँ। अब इन सभी को आपको एक साथ मिनिमाइज़ कर देना है। तब क्या करिए, विंडो के साथ यम प्रेस कर दीजिए, जितने भी सॉफ्टवेयर होंगे सभी मिनिमाइज होके आपके टास्क बार में आ जाएंगे। तो इस तरह आप सभी मतलब सभी सॉफ्टवेयर को एक बार में विंडो यम करके मिनिमाइज कर सकते हैं। और इसके बाद अगर आपको पुनः उन्हीं सब को लाना है तब उसकी भी shortcut कीज है। कैसे, मैं आपको दिखा देता हूँ। अब देखिए यहीं पर जो लास्ट नीचे यहाँ पर चार नंबर में है विंडो शिफ्ट यम। अगर आप विंडो शिफ्ट विंडो मतलब जो विंडो बटन है, जो शिफ्ट बटन है, इन दोनों के साथ यम प्रेस करेंगे तब क्या लिखा है, रिस्टोर ऑल मिनिमाइज विंडो, सभी मिनिमाइज हुई विंडो को रिस्टोर करने के लिए। चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ शिफ्ट बटन कहाँ पर होती है। ये देखिए जो आपकी तो बटन विंडो बटन हो गई, लेकिन यहाँ पर देखिए दोस्तों ये जो बटन है आपकी शिफ्ट बटन है। जो शिफ्ट बटन है ये भी आपके कीबोर्ड में दो बटन होती है, इन दोनों का वर्क भी समान होता है। तो आपको क्या करना है, विंडो और शिफ्ट को दोनों को दबा के आपको ये यम को प्रेस करना है। जब आप दोनों को प्रेस कर, दोनों को दबा के यम को प्रेस करोगे तो आपके जितने भी जितने भी मिनिमाइज हैं वो सभी क्या हो जाएंगे दोस्त, मैक्सिमाइज हो जाएंगे, रिस्टोर हो जाएंगे, मतलब फिर से बड़ी हो जाएंगी। चलिए मैं आपको करके दिखा देता हूँ। जैसे कि मैंने देखी यहाँ पर सभी मेरी जितनी जितनी भी मेरे सॉफ्टवेयर है सभी मिनिमाइज हैं। तो मैं क्या करता हूँ, विंडो और शिफ्ट को दबा के मैं यहाँ से यम करता हूँ। जैसे ही मैंने यम किया आप देख रहे होंगे कि आपके सामने सभी सॉफ्टवेयर ओपन हो चुके हैं। चलिए मैं सभी को वन वन क्या करता हूँ, मिनिमाइज करता हूँ और देखता हूँ कि सभी ओपन है कि एक ही ओपन हुआ है। चलिए मैं इसको सबसे पहले इसको मिनिमाइज करता हूँ। देखिए जैसे ही मैंने मिनिमाइज किया, देखिए आपको दूसरा आ गया, इसको भी मिनिमाइज किया, ये देखिए एम एस वर्ड है। इसके बाद मिनिमाइज किया, देखिए टाइपिंग है। तो मतलब देखिए जितने भी सॉफ्टवेयर आपने मिनिमाइज किए थे वो सभी मतलब विंडो शिफ्ट एम करने से सभी रिस्टोर हो गए थे। तो इस तरह आप क्या कर सकते हैं कि आप कीबोर्ड के द्वारा किसी को मिनिमाइज, किसी को मैक्सिमाइज, किसी को डेस्कटॉप इस तरह कर सकते हैं दोस्तों। तो I hope आप, आप ज़रूर इन सभी बटनों का यूज करिएगा। इसके बाद देखिए नेक्स्ट कौन सा है, विंडो प्लस ई। अगर आप विंडो के साथ ई प्रेस करोगे तो एक्टिव दिस पीसी, आपको पता होगा कि एक एक्टिव मतलब एक दिस पीसी होता है जो फाइल मैनेजर होता है, उसको ओपन कर सकते हैं। आपको माउस के द्वारा ओपन नहीं करना पड़ेगा, आप विंडो के साथ ई प्रेस कर दो तो आपका दिस पीसी चालू हो जाएगा। तो चलिए आप यहाँ भी रह के आप प्रेस कर सकते हो। चलिए मैं क्या करता हूँ, विंडो को दबा के मैंने ई प्रेस किया। देखिए जैसे ही मैंने विंडो को दबा के ई प्रेस किया तो आपके सामने एक विंडो ओपन हो गई है जो दिस पीसी की विंडो है। मतलब कि ये विंडो है जहाँ पर आप कोई भी सॉफ्टवेयर, किसी भी सॉफ्टवेयर में कोई डॉक्यूमेंट बना रहे हो तो डॉक्यूमेंट इसी दिस पीसी में सेव होता है, चाहे पिक्चर हो, चाहे मूवी हो, चाहे म्यूजिक हो, चाहे डॉक्यूमेंट्स हो, सब आपके इसी में सेव होता है। तो आप लोग यहीं यहाँ से अब किसी भी मतलब सॉफ्टवेयर को, किसी भी फाइल को, फाइल को, डॉक्यूमेंट्स को आप एक्सेस कर सकते हैं। आपको वहाँ पर ज़रूरत नहीं पड़ेगी ओपन करने की। कहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ, देखिए जस्ट मैं रुकिएगा। ये जो दिस पीसी है इसको जब देखिए इसमें डबल क्लिक करते हैं तब ये क्या होता है, ओपन होता है। तो आपको इसको मतलब माउस की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बस आपको विंडो के साथ ई प्रेस कर देना है और आपको ये दिस पीसी ओपन हो जाएगा। तो इस तरह विंडो ई का भी आप यूज कर सकते हैं मेरे दोस्त। चलिए हम दूसरा देखते हैं। इसके बाद देखिए नेक्स्ट कौन सा है, विंडो प्लस आर. ये देखिए जो shortcut keys है बहुत इंपॉर्टेंट है मेरे दोस्त, इसको आप ज़रूर याद रखिएगा। विंडो आर, Open run dialog box, run dialog box open करने के लिए इससे क्या होगा, एक आपका रन डायलॉग बॉक्स होगा जहां से आप डायरेक्ट किसी भी सॉफ्टवेयर को एक्सेस कर सकते हैं। आपको उस सॉफ्टवेयर को ओपन नहीं करना पड़ेगा, उसको ढूंढना नहीं पड़ेगा, बस आप विंडो आर प्रेस करो, एक रन कमांड ओपन होगा जहां पर आपको जो भी आपको फाइल फोल्डर ओपन करना है बस उसका नेम टाइप कर दो, लेकिन उसका एक सर नेम होता है। चलिए मैं आपको दिखाता हूँ प्रैक्टिकली करके। जैसे मैंने विंडो के साथ मैंने आर प्रेस किया, आप देख रहे होंगे कि यहाँ पर एक देखिए रन डायलॉग बॉक्स ओपन हुआ, जहाँ पर आपको जो भी आप सॉफ्टवेयर ओपन करना चाहते हैं उसका नेम टाइप करना है। तो दोस्तों यहाँ पर ऐसा नाम नहीं टाइप करना जैसे आपने लिखा है एम एस वर्ड तो M S Word, Excel, M S Excel, M S Excel, इस तरह नहीं। यहाँ पर इसका एक देखिए एक यूनिक नेम होता है, उसका सर नेम होता है, जब आप वही टाइप करोगे तभी आएगा। जैसे कि अगर आपको एम एस वर्ड को ओपन करना है तब आपको यहाँ पर टाइप करना है विन वर्ड। अगर आपको एम एस एक्सेल ओपन करना है तब टाइप करेंगे एक्सेल, तब ओपन होगा। तो अगर आप लोग इसका रन कमांड, अगर आप सभी सॉफ्टवेयर के रन कमांड चाहते हैं तो आप मेरे को कमेंट में बताइएगा, मैं कंप्लीट वीडियो सभी सॉफ्टवेयर को जो रन कमांड है मैं वीडियो बना दूंगा, तो जहां से आप लोग किसी भी सॉफ्टवेयर को रन कमांड से ओपन कर सकते हैं। जैसे चलिए मैं एक किसी सॉफ्टवेयर को ओपन करके दिखा देता हूँ। मेरे को एम एस वर्ड को ओपन करना है तब मैं इसमें टाइप करूंगा विन वर्ड। मैं यहाँ पर टाइप किया विन वर्ड और मैंने इंटर किया। आप देख रहे होंगे कि आपके सामने एम एस वर्ड ओपन हो चुका है। तो इस तरह भी विंडो आर प्रेस करके किसी भी सॉफ्टवेयर को आप एक्सेस कर सकते हैं। जैसे कि मैं एक और ओपन कर देता हूँ, जैसे कि यहाँ पर देखिए फिर से मैं यहाँ पर टाइप करता हूँ ओ एस के, मैंने टाइप किया ओ एस के, मतलब ये ऑन स्क्रीन कीबोर्ड है और मैं इंटर किया। अब आपके सामने आप देख रहे होंगे कि वही एक कीबोर्ड आ गया है जो ऑन स्क्रीन होता है। इस तरह आप किसी भी मतलब सॉफ्टवेयर को ओपन कर सकते हैं विंडो आर करके। ये बहुत ही मैं बहुत ही इंपॉर्टेंट शॉर्टकट कीज है जिसका आप ज़रूर यूज़ करिएगा। नेक्स्ट हम देख लेते हैं window plus pause, open this system properties, open the system properties, system की प्रॉपर्टीज देखने के लिए। जैसे कि अगर आपको अपने सिस्टम का प्रॉपर्टीज चेक करना है कि मतलब कितने जीबी का है, कितने रैम का है, कौन सा विंडोज है, ये सब पता करना है, तब आप क्या करते हैं कि आप लोग हम लोग क्या करते हैं कि दिस पीसी में जाते हैं, राइट माउस क्लिक करते हैं, फिर ओपन होता है ना। तो आपको कुछ नहीं करना है, बस आपको यहाँ पर जो आपने शॉर्टकट कीज देखा है बस इस शॉर्टकट कीज को प्रेस कर देना है और आपके सिस्टम की प्रॉपर्टीज ओपन हो जाएगी। कैसे, चलिए मैं दिखाता हूँ। यहाँ पर आपको विंडो को प्रेस कर लेना है और एक जो पॉज बटन होती है, चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ पॉज बटन होती कहाँ पर है। तो यहाँ पर जाए आप आएंगे जब, तो यहाँ पर आप देखेंगे ये जो बटन है, यहाँ पर एक बटन होती है, मतलब जैसे कि हमारे कीबोर्ड में यहाँ पर है और अब कोई अगर आपके पास कोई दूसरा कीबोर्ड है तो कहीं भी बटन होगी, लेकिन पॉज बटन ज़रूर होगी। तो आपको विंडो के साथ इस बटन को प्रेस करना है। चलिए मैं प्रेस करता हूँ। मैंने विंडो के साथ मैंने पॉज बटन को प्रेस किया।
जैसे ही प्रेस किया तो आपके सामने एक सेटिंग ओपन होगी जो सिस्टम प्रॉपर्टी सिस्टम की होगी। अब जहाँ से आप चेक कर सकते हो कि हमारे कंप्यूटर कितनी रैम है, कौन सा विंडोज़ डाला है, कितना कौन सा सिस्टम टाइप है और कौन सा प्रोसेसर है, मेरे डिवाइस का नेम क्या है, ये सब आप पता कर सकते हैं इस shortcut keys के द्वारा। बस कुछ नहीं करना है, आपको विंडो के साथ आपको पॉज बटन प्रेस करना है दोस्तों। तो आई होप आप ये भी समझ गए होंगे। चलिए हम दूसरा देखते हैं। अब देखिए नेक्स्ट मेरे जो एट बटन है, विंडो के साथ यल प्रेस करना है, लॉक द स्क्रीन, स्क्रीन को लॉक करने के लिए। अगर आपको अपने कंप्यूटर को लॉक करना है और मतलब कि जैसे कि आप पाँच मिनट के लिए थोड़ा बाहर जा रहे हैं और आपको अपने कंप्यूटर को लॉक करना है, तब क्या करिए, विंडो के साथ यल प्रेस कर दीजिए तो आपका जो कंप्यूटर है लॉक हो जाएगा। चलिए मैं करके दिखा देता हूँ। मैंने विंडो के साथ मैंने यल प्रेस किया, अब देखिए आपका जो कंप्यूटर है एक स्क्रीन लॉक हो चुकी है। अब इसमें जब तक हम पासवर्ड इंसर्ट नहीं करेंगे तो मेरा एक ओपन नहीं होगा। तो चलिए मैं ओपन कर लेता हूँ जल्दी से। मैंने इंटर किया और यहाँ पर मैं अपना पासवर्ड इंसर्ट करता हूँ। जैसे कि आप, आपको पासवर्ड, आपको पासवर्ड शो नहीं कर रहा होगा क्योंकि देखिए मैं स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ तो इसमें पासवर्ड शो नहीं करेगा। तो आप लोग अगर आप स्क्रीन को लॉक करना है तब विंडो के साथ यल प्रेस कर सकते हैं। अब नेक्स्ट कौन सी देखिए, नेक्स्ट आपकी विंडो के साथ आई, आई बटन है, ओपन विंडोज सेटिंग, विंडो की सेटिंग देखने के लिए। अगर आपको अपने कंप्यूटर की सेटिंग चेक करना है, सेटिंग में जाना है, तब विंडो के साथ आई प्रेस कर दीजिए, आप अपने विंडो की सेटिंग में पहुंच जाओगे मेरे दोस्त। चलिए मैं करके दिखाता हूँ। मैंने विंडो के साथ आई प्रेस किया, मैंने जैसे प्रेस किया आप लोग देख रहे होंगे कि उसने मेरे सेटिंग को ओपन कर दिया है। जैसे कि मैं विंडोज़ 10 चला रहा हूँ तो जो विंडो प्लस आई है आपकी इसमें विंडोज़ 10 में वर्क करेगा, सी वन में वर्क नहीं करेगा मेरे दोस्त। तो आप लोग अगर विंडोज़ 10 चला रहे हैं तो विंडो के साथ आई प्रेस करेंगे तो आपका सेटिंग ओपन हो जाएगा दोस्त। चलिए हम दूसरा देख लेते हैं। अब देखिए जो नेक्स्ट कौन सी है और जो लास्ट है, विंडो के साथ प्रिंट स्क्रीन एक बटन होती है, मैं आपको दिखा देता हूँ। आखिर इससे होता क्या है, take the screenshot automatically, screenshot लेने के लिए। चलिए बहुत अच्छी शॉर्टकट कीजिए, आप इसका ज़रूर यूज़ करिएगा। मैं आपको बता देता हूँ बटन होती कहाँ पर है। चलिए जैसे कि यहाँ पर आपका देखिए बटन हो गई, यहाँ पर मेरे दोस्त आपको यहाँ पर थोड़ा ध्यान दीजिएगा, ये वाली जो बटन है आपकी, ये बटन है, ये प्रिंट स्क्रीन की बटन है, ठीक ना दोस्तों। इससे क्या होगा कि अगर आप विंडो के साथ प्रिंट स्क्रीन बटन को प्रेस करेंगे तो आप किसी भी एक्टिव, किसी भी एक्टिव विंडो की स्क्रीनशॉट ले सकते हैं ऑटोमेटिकली। आपको कुछ नहीं करना है, बस विंडो के साथ प्रिंट स्क्रीन बटन को प्रेस कर देना है और कहीं किसी भी सॉफ्टवेयर में जाके उसको क्या पेस्ट कर दीजिए। चलिए मैं करके दिखाता हूँ। जैसे कि मैंने यहीं पर, चलिए मैं इसी का एक स्क्रीनशॉट लेता हूँ। तो मैं क्या करता हूँ, मैं विंडो के साथ प्रिंट स्क्रीन बटन को मैंने प्रेस किया तो ये मेरा स्क्रीनशॉट हो गया है। और चलिए मैं इसको पेस्ट करता हूँ एम एस वर्ड के अंदर। जैसे कि आप देख रहे होंगे पेज खाली है, मैं यहाँ पर कंट्रोल भी करता हूँ। देखिए दोस्तों, आप जैसे मैंने कंट्रोल भी किया, आप देख रहे होंगे कि आपके सामने एक पिक्चर आ गई है जिसकी मैंने अभी स्क्रीनशॉट लिया था। तो इस तरह विंडो के साथ प्रिंट स्क्रीन बटन प्रेस करके किसी भी एक्टिव विंडो की ले सकते हैं मेरे दोस्त। तो मैंने आपको यहाँ पर 10 ऐसे इंपॉर्टेंट shortcut keys बताया है जिसका आप यूज़ करके आप कंप्यूटर में बहुत ही फास्ट वर्क कर सकते हैं। अगर आप लोगों को इसकी पीडीएफ चाहिए जो मैंने 10 shortcut keys बताया है, अगर इसकी पीडीएफ चाहिए तो आप मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, मैं इसकी पीडीएफ वहाँ पर इंसर्ट कर दूंगा जहाँ पर आप फ्री में पीडीएफ प्राप्त कर सकते हो। Thank you friends.